तो देखो प्यारे बच्चों, ये यहाँ पर तुम देखोगे कि एक पार्टिकल है वो प्रोजेक्ट किया गया और इस पार्टिकल को हमने प्रोजेक्ट किया, particle project with velocity u, u से हमने प्रोजेक्ट किया sir the horizontal range is twice the greatest height attained, मतलब horizontal range ये वाली जो है that is to H है, that is maximum height attained. अगर मैं यहाँ से यू से फेंकता हूँ, यहाँ से मैंने यू से एक बॉल को फेंका यहाँ से यू से, तो दिक्कत क्या है इसमें भैया, ये जो horizontal से एंगल है थीटा वो एक अननोन है यार, ठीक है। तो यहाँ से ये थीटा एक अननोन है और ये जो है मैक्सिमम हाइट अटेंड, ये वाली जो हाइट अटेंड हुई है that is maximum height attained हो चुकी है। तो ये जो हाइट अटेंड हुई है वो कह रहे हैं कि रेंज का जो रेंज है वो इसका दो गुना है। तो थीटा तो अननोन है, तो horizontal range अगर मुझे रेंज कैलकुलेशन करना हो तो की पॉइंट क्या है इस क्वेश्चन का, अगर मैं रेंज निकालना चाहूँ तो रेंज की फार्मूला क्या होता है, two u square sine theta cos theta और डिवाइडेड बाई जी बच्चों। तो जो सोल्यूशन को तुम्हें क्या देख के लग रहा है, ऑप्शन देख के क्या लग रहा है, ऑप्शन देख के यही लग रहा है कि u और रहेगा, टू भी रहेगा, u भी रहेगा, g भी रहेगा, लेकिन साइन थीटा कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ से पता नहीं है। मतलब साइन थीटा कॉस थीटा पता चल जाए तो इसकी वैल्यू यहाँ ला के रख दूंगा तो यहाँ से प्रॉब्लम हो जाएगा। तो साइन थीटा कॉस थीटा पता करने के लिए ये जो कंडीशन दिया हुआ है इसका यूज करो यार। तो इसका यूज करोगे तो क्या होगा, ठीक है, तो range is equal to two h के बराबर है, तो यहाँ से मुझे साइन थीटा कॉस थीटा पता चल, range is equal to two u square sine theta cos theta का मल्टीप्लाई कर दो, डिवाइडेड बाई यहाँ से जी और यहाँ से two, maximum height u square यहाँ से sine square theta over two g के बराबर होता है। तो यहाँ से जी ने जी को और टू ने टू को, you square ने you square को, एक साइन थीटा ने एक साइन थीटा को, तो मतलब two is equal to tan theta. तो टेन थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, टेन थीटा की वैल्यू आ जाएगी टू। तो ये अगर एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो टेन थीटा पता चल गया तो बाकी तो पता चल ही जाएंगे ना भाई। एक राइट एंगल ट्रायंगल है, यहाँ इस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर टेन थीटा की वैल्यू टू है तो अगर ये एंगल थीटा है तो टेन थीटा की वैल्यू टू है, तो इसमें टेन थीटा को लिख सकता हूँ बड़े प्यार से टू डिवाइडेड बाई वन, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये टू होगा परपेंडिकुलर और बेस जो है वो वन मीटर होगा, तो ये कितना हो जाएगा four plus one under root that is five under root आ जाएगा यार। तो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो two upon under root five आ जाएगी और कॉस थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो one by under root five आ जाएगी। तो अब रेंज की जो वैल्यू है वो u square two g side में रखो और साइन थीटा की value two by under root five और कॉस थीटा की value one by root five, ठीक है ना। तो फाइनली आ जाएगा four u square upon five g. This is the final solution of this problem, this is the calculation of the range.
तो I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। Four u square five g मतलब अपना जो सी ऑप्शन है वो सही बन जाता है। तो यहाँ से तुम मतलब या ये अच्छे से तुम्हारा डाउट क्लियर हो गया होगा। Thank you, bye bye, take care.